कैसे हो आप सब? आप सब अच्छे होंगे, मैं विश्वास करती हूँ आप सब कहानी सुनने के लिए तैयार है। तो चलिए आज हम एक मज़ेदार कहानी सुनेंगे। एक शहर में सैम कर कर एक लड़का था और वो न्यूज़पेपर डालने का काम करता था घर घर जाकर। वो छोटा ही लड़का था, उसने सिर्फ टेंथ ही ख़त्म किया था, लेकिन वो न्यूज़पेपर डालने का काम करता था। तो एक दिन वो सारे जगह पर न्यूज़पेपर डालकर अपने घर की ओर वो जा रहा होता था। तब उसके बाजू वाले डेविड अंकल, उन्होंने आके सैम से पूछा कि सैम तू आज स्कूल क्यों नहीं गया? ऐसे करके सैम से वो पूछते हैं। तब सैम बोलता है नहीं अंकल मैं नहीं जाता, ऐसे करके वो बोलता है। तब डेविड अंकल पूछते हैं क्यों, क्या हुआ, तुम बीमार हो क्या, ऐसे करके वो उससे पूछते हैं। तब सैम बोलता है नहीं मेरी तबीयत तो बिल्कुल ठीक है, मैं बीमार नहीं हूँ, लेकिन मैं नहीं जाता ऐसे ही स्कूल, ऐसे करके वो बोलता है। तब डेविड अंकल पूछते हैं कि क्यों, क्या हुआ, तुम तुम तो इतने अच्छे पढ़ने वाले लड़के हो, तुम क्यों नहीं जाते हो स्कूल, ऐसे करके वो उससे पूछते हैं। तब सैम बोलता है कि नहीं अंकल मुझे फ़ीस की प्रॉब्लम है, मेरे पापा जब से मर गए तब से हमारे घर पे बहुत पैसों की तकलीफ़ होती है, हम फ़ीस नहीं भर पा रहे स्कूल में, मम्मी भी काम करती लेकिन फिर भी पैसे उतने ज़्यादा हम भर नहीं पा रहे, हम फ़ीस नहीं भर पा रहे हैं। और स्कूल में हमने बात की लेकिन उन्होंने मनाही कर दिया, फ़ीस के बिना हम नहीं पढ़ा सकते, ऐसे करके उन्होंने बोल दिया। इसके लिए मैंने स्कूल जाना बंद कर दिया। मैंने अपनी मम्मी से बोल दिया कि मम्मी मैं स्कूल नहीं जाऊंगा, मैं ऐसे काम करूंगा, ऐसे करके मैंने बोला, इसके लिए मैं नहीं जाता हूँ अंकल स्कूल, ऐसे करके उसने डेविड अंकल से बोला। तब डेविड अंकल ने बोला सैम तुमने मुझे बताया होता, तुमने क्यों मुझे नहीं बताया, ऐसे करके वो बोलते हैं कि मैं तुम्हारी मदद करता। तब वो पूछते हैं तुम्हारी मम्मी कब आएगी, मैं उनसे बात करता हूँ, ऐसे करके वो सैम से पूछते हैं। तब सैम बोलता है मेरी मम्मी पाँच बजे तक शाम को आ ही जाएंगी, ऐसे करके वो बोलकर घर चला जाता है। तब जैसे ही उनकी मम्मी शाम को आती है तब वो डेविड अंकल उनसे, उनकी मम्मी से, सैम की मम्मी से पूछते हैं आपने मुझे क्यों नहीं बताया, मैं आपका पड़ोसी हूँ ना, सैम को इतनी तकलीफ़ है फ़ीस की, आपको इतनी प्रॉब्लम हो रही है, आपने मुझे बताया नहीं, मुझे बताया होता तो मैं आपकी मदद करता ना, ऐसे करके वो उनसे बोलता है। तब वो डेविड अंकल क्या करते हैं, वो घर से जाकर पैसे लेकर आते हैं और बोलते हैं कि ये लो तुम इसको रखो और सैम को पढ़ाओ, और भी आगे उसे कॉलेज भी पढ़ाना होगा तो मैं उसको पैसे दूंगा, मैं उसे पढ़ाने के लिए तैयार हूँ, तुम उसे पढ़ाओ, ऐसे करके वो उनकी मम्मी से बोलते हैं वो डेविड अंकल। तब उनकी मम्मी मना करती कि नहीं नहीं चलेगा साहब, नहीं हम पढ़ा लेंगे, हम उसको कर लेंगे, लेकिन आप क्यों तकलीफ़ ले रहे हो, ऐसे ऐसे करके वो बोलते हैं। तब डेविड अंकल बोलते हैं मैंने तो अपने बच्चों को सबको पढ़ा दिया है और परमेश्वर ने मुझे इतनी आशीष दी है तो मैं क्यों नहीं दूँ आपको, ऐसे करके वो बोलता है, मैं आपको खुशी से दे रहा हूँ, आप ले लो और उसको पढ़ाओ, ऐसे करके वो उनके हाथ में पैसे को देकर चले जाते हैं। तब दूसरे दिन से सैम क्या करता है, स्कूल यूनिफॉर्म सब पहनकर वो अपने इलेवेंथ स्टैंडर्ड की शुरुआत करता है। तब ऐसे ही वो अच्छे से पढ़ता है। सैम अच्छा पढ़ने वाला लड़का था, उसने टेंथ में भी फर्स्ट रैंक लाया था और वो इलेवेंथ में भी अच्छे से पढ़ते गया और ट्वेल्थ भी उसने अच्छे मार्क्स से वो पास किया, अच्छे अच्छे से वो पढ़ता रहा और उसने कॉलेज भी उसने स्टार्ट कर दिया। तो एक दिन सैम घर पर बैठ के पढ़ रहा होता है, तब वो बाजू वाले वो डेविड अंकल आते हैं उनके पास, उनसे अलविदा बोलने आए होते हैं कि देखो मैं भी ऐसे एक दो दिन में चला ही जाऊंगा, मैं यहाँ पे अकेला ही हूँ, मैं अपने बच्चों के साथ जाकर सेटल होने वाला हूँ दिल्ली में, ऐसे करके वो बोलता है कि मैं उधर ही चला जाऊँगा, मैं अपने बच्चों के साथ रहूँगा, इसके लिए मैं इस घर को बेच रहा हूँ और मैं तुमसे भी अच्छे से पढ़ो ऐसे करके बोलना है, मैं जा रहा हूँ ऐसे करके वो उनको बोलकर वो वो चले जाते हैं। तब सैम भी अच्छे से पढ़ते गया और सैम के पापा जब ज़िंदा थे वो हर बार ऐसे ही बोलते थे कि मैं सैम को कलेक्टर बनाऊंगा, सैम एक कलेक्टर बनेगा, ऐसे करके वो बोलते रहते थे। तब सैम भी अच्छे से पढ़ा और क्या हुआ, सैम पढ़कर अच्छे से वो कलेक्टर बन गया। और उसको कहाँ पे पोस्टिंग हुआ था, उसको दिल्ली में उसको पोस्टिंग हुआ था। तब वो दिल्ली में जाता है, वहाँ पे घर देखता है और वहाँ पे उसका ऑफिस होता है और वहीं पे वो जाकर अपने ऑफिस में रोज़ मन लगाकर वो काम करता था। तब एक दिन वो जैसे अपने रोज़ अपने ऑफिस में जाकर काम कर रहा होता है, वैसे ही वो एक दिन जाकर अपने ऑफिस में काम कर रहा होता है। तो अचानक एक कॉल उसको आता है और उनसे बोलते हैं कि सर आप जल्दी से यहाँ पे आइए, यहाँ पे एक फैक्ट्री में आग जल रहा है, आपको आना पड़ेगा, यहाँ पे आके देखना पड़ेगा, ऐसे करके वो उनको फ़ोन कर कर बुलाते हैं। तब सैम तुरंत अपने ऑफिस से बाहर निकल कर जहाँ पे वो आग जल रहा होता है उस फैक्ट्री के सामने जाता है। तब वहाँ पे वो जैसे ही जा रहा होता है, वहाँ पे एक बूढ़ा आदमी चिल्ला चिल्ला कर वो रो रहा होता है कि अरे मेरी सारी संपत्ति, मेरा सब कुछ जल रहा है, मेरा सब कुछ जल रहा है, ऐसे करके वो बहुत ही चिल्ला चिल्ला कर वो रो रहा था। तब सैम उस बूढ़े आदमी को देखता है तो उनको उसने पहचान लिया, ये तो डेविड अंकल है, ये तो मेरे पड़ोसी है। उसने उसको पहचान लिया। तब वो अंकल के पास जाता है, वो बूढ़े अंकल के पास जाकर वो बोलता है कि आप रोइए मत, आप रोइए मत। लेकिन डेविड अंकल ने तो सैम को पहचाना ही नहीं। तब सैम बोलते हैं कि आपने मुझे पहचाना क्या, ऐसे करके वो वो डेविड अंकल से पूछता है। तब डेविड अंकल ऐसे रोते रोते धीरे से वो सैम की ओर देखते हैं, तब लेकिन वो पहचानते नहीं है। तब सैम बोलता है मैं आपका वो पड़ोसी, वो छोटा लड़का हूँ, आपने जिसकी मदद की थी, आपने जिसको पैसे देकर आपने मुझे पढ़ने में आपने कितनी मदद की थी, मैं वही सैम हूँ, ऐसे करके वो बोलता है। तब वो बोलता है कि मैं भी कलेक्टर हूँ, आप चिंता मत कीजिए, आप मैं आपकी मदद करूँगा। और उनको उस डेविड अंकल के लिए उसने एक अच्छा घर दिलाया और वहाँ पे उनके बच्चे सब उनको सैम ने अच्छे से उनका ख्याल रखा। तो इस कहानी से हमें क्या सीखने मिलता है कि हमें भलाई करना छोड़ना नहीं चाहिए, तो हम उसका फसल काटेंगे। भलाई करना एक बीज के जैसा है, जो हम जैसे बीज को बोएँगे उसके कटने को हम काटेंगे। हमें अच्छे बीज को बोना है, है ना? तो हमें भलाई करना छोड़ना नहीं, जैसा एक वचन कहता है गलातियों छः नौ में, हम भले काम करने में साहस न छोड़े, क्योंकि यदि हम ढीले न हो तो ठीक समय पर कटनी काटेंगे। तो हम अच्छे बीज को बोएँगे तो अच्छे फसल को हम काटेंगे। तो हम भलाई करना नहीं भूलना है ना, उसमें हमें ढीले नहीं हो जाना, क्योंकि यीशु मसीह ने हमारे लिए कितने भलाइयों को किया है। तो हमारे पास है कुछ, तो हम जिनके पास नहीं है उनको देना है, उनके लिए भलाई को करना है। तो मैं विश्वास करती हूँ कि आप सबको कहानी अच्छा लगा होगा। तो हम अगली बार मिलेंगे। बाय।